Hi everyone, welcome back to my kitchen. आज मैं बना रही हूँ मसाला डोसा। तो उसके लिए एक पैन गरम करके दो टेबल स्पून ऑयल डाल दिया, उसका साथ कड़ी पत्ता डाल दिया और मैंने छन्नी में धो लिया मस्टर्ड सीड, उसको डायरेक्ट डाल दिया। आप ऐसा मत कीजिए क्योंकि वो ऑयल छिटकते हैं। तो इसका साथ मैंने चॉप्ड ऑनियन, चॉप्ड टमाटो इसको डाल रही हूँ। आप देखिए जितना वेजिटेबल आप चाहे डाल सकते हैं। और इसका साथ मैंने ग्रीन चिली भी डाल दिया और इसके ना मीडियम फ्लेम में थोड़ा सा सौटे करना है। थोड़ी देर सौटे करने का बाद हम लोग इसमें सॉल्ट डालेंगे। इसको ज़्यादा स्मैश नहीं करना है, थोड़ा सा सौटे करना है। उसके बाद हल्दी powder, Kashmiri red chilli powder डाल दिया इसमें। तो डाल के आप देखिए ऐसा ही करना है, ज़्यादा पकाना नहीं है। इस स्टेज में हम लोग बॉईल करके पोटैटो रखा था, उसको हाथों के मदद से मैंने स्मैश कर लिया, उसका ऐड कर रही हूँ। पोटैटो बॉईल तो सबको मालूम है, मैं दिखाऊंगी तो ज़्यादा बड़ा हो जाएंगे वीडियो, तो इसलिए मैंने स्मैश करके इसके अंदर डाल दिया। तो पोटैटो मसाला बनाना कितना इजी है ना, इतना simple है, ज़्यादा कुछ हंगामा करने का ज़रूरत नहीं है। तो अभी लास्ट में मैंने थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स, धनिया पत्ता को चॉप्ड करके रखा था, उसको डाल दिया। तो आप देखिए हमारा मसाला आलू रेडी हो गया ना। तो कितना simple है ना मसाला पोटैटो बनाना। तो इसको बना के हम लोग साइड में रखते हो। अभी हम लोग डोसा बनाने का बैटर रेडी करती हूँ। तो डोसा बनाने का जो रेडीमेड बैटर मार्केट में इजीली अवेलेबल है, तो उसको दिखा रही हूँ मैंने। इसका साथ मैंने सॉल्ट ऐड कर लिया। simple जो मार्केट में अवेलेबल है उसी से ही मैं दिखा रही हूँ। जो बिगिनर्स हैं उनके लिए simple हो जाएंगे। मैंने थोड़ा कश्मीरी रेड चिली पाउडर भी इसका साथ मिक्स कर लिया क्योंकि मैंने ऐसा ही घर में डोसा बनाती हूँ। तो इसका अच्छा से मिक्स कर लेना है। अब देखिए कितना simple है, जो बिगिनर्स है वो भी एकदम सक्सेसफुली मसाला डोसा घर में बना के रेडी कर सकते हैं। तो आप देखिए इसको बना अच्छा से मिक्स कर लेने के बाद एक कास्ट आयरन तावा को मैंने गर्म कर लिया। आप चाहे तो नॉन स्टिक भी तावा भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया, ज़्यादा हो गया तो मैंने टिश्यू पेपर का मदद से इसको निकाल रही हूँ। आप देखिए ज़्यादा ऑयल का ऊपर आप बनाएंगे तो आपको डोसा बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। और तवा ज़्यादा हीट हो जाए थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करके उसको टेम्परेचर कम करके फिर डोसा बनाना है। तो देखिए मैंने पानी स्प्रिंकल करने का बाद ही मैं डोसा बनाना स्टार्ट किया। इसके हल्का हाथों से इसको थोड़ा सा फैला देना है, स्प्रेड कर देना है। जितने पतला स्प्रेड करेंगे उतना ही अच्छा है। इसका ऊपर थोड़ा सा कैरेट ग्रेट करके डाल दिया और ऑयल डाल दिया। आप चाहे तो चीज़ भी ग्रेट करके इसका ऊपर डाल सकते हैं। जैसे ये बन गया, ब्राउन कलर आ गया, मैंने ऊपर थोड़ा सा जैसे मसाला पटाटो डाल के हमारा डोसा रेडी हो गया। आप देखिए कितना जल्दी हो सकते हैं ना। जो बिगिनर्स हैं वो भी इतना क्रिस्पी क्रंची डोसा अपने आप रेडी कर सकते हैं, कोई फेल होने का चांसेस नहीं है। और कितना simple है, आप देखिए। स्मैश पटाटो को मिडिल में रखना और उसको कवर कर देना बस, और इसको ब्राउन कलर होने तक सिर्फ पकाना है, बस उतना ही। आज ज़्यादा कुछ इसमें ख्याल रखने का ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत ही simple है, आप बनाइए, एंजॉय कीजिए। Thanks for watching, bye bye.